सत श्री अकाल जी, मैं हूं Sada Kisan से लवप्रीत सिंह। अगर आपका भी धान 45 दिनों से लेकर 55 दिनों के अंदर अंदर है तो आप देखोगे कि आपके धान पर ना जो इसके कल्ले होते हैं उनमें ना छोटी सी बाली बननी स्टार्ट हो जाएगी, गांठ बनेगी, उसके बाद बाली बननी स्टार्ट हो जाएगी। और यही मौका है मौके पर चौका लगाने का। अगर आपके धान पर कोई बीमारी है तो तुरंत स्प्रे करें। अगर कोई फंगस का अटैक है, शीत ब्लाइट आ चुका है जिसे हम झुलसा रोग बोलते हैं, तो तुरंत इलाज करें। अगर किसी तत्व की कमी है तो तुरंत पूरी करें, क्योंकि अब भी निर्धारित होना है आपके धान में जो बाली बनेगी उसका साइज कितना होगा, कितने दाने बनेंगे, वो सारा कुछ अब भी डिसाइड होगा। अगर एक बार बाली बन गई तो बन गई, फिर वो लंबी व मोटी नहीं होगी, जितना साइज होना था वो हो गया। अब 45 दिनों के लेकर 55 दिनों के अंदर कैसे, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा। तो दोस्तों समझें, अगर आपका कोई धान है, नर्सरी काट कर आपके खेतों में 110 दिन लेकर जाएगा, उसमें से 60-65 दिन कम कर दें, यानी कि 45-50 दिनों में उसको वो जो धान होगा उसके जो कल्ले होंगे उनमें छोटी सी बाली बननी स्टार्ट स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको अभी भी कुछ समझ नहीं आया तो आपके एक एग्जांपल मैं और दे देता हूँ। जैसे कि पी आर एक सौ छब्बीस किस्म हमने अपने खेतों में लगाई है, ये पकने में नर्सरी समेत 123 दिन लेकर जाती है। नर्सरी के 30 दिन काट दिए, हमारे खेतों में ये तिरानवे चौरानवे दिन लेकर जाएगी, ठीक है ना। उसमें से 60 दिन कम कर दें तो 33-34 दिन का जब ये धान होगा तो इसकी जो बाली होगी वो बननी स्टार्ट हो जाएगी। यही मौका है मौके पर चौका लगाने का। अगर किसी तत्व की कमी है तुरंत पूरी करें। अगर आपको लगता है यार हमारा ना हर साल ना हमारे धान की बाली छोटी रह जाती है, हमारे पड़ोसी की बहुत बड़ी बड़ी होती है, धान दिखने में अच्छा होता है लेकिन बाली छोटी रह जाती है, दाने कम होते हैं, क्या करें? जहाँ पर आपका खेत माड़ा है तो आपने क्या करना है, एक तो लेनी है स्प्रे, क्या लेना है, एन पी के। कौन सा, जो आजकल ना मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे एन पी के हैं जो किसी भी दवा के साथ मिक्स हो जाते हैं, कंपनी खुद दावा करती है। जैसे कि एन पी के आता है कि जीरो उनंजा बत्तीस, इसमें क्या होता है उनंजा परसेंट फास्फोरस और चौंतीस परसेंट पोटाश होती है। और साथ में एक फंगिसाइड लेना है टेबुकोनाजोल। अगर आपके शीत ब्लाइट का अटैक हो चुका है, झुलसा रोग आ चुका है, तो बहुत ज़्यादा बढ़िया टेक्निकल है और सस्ता ही पड़ता है, सभी कंपनियों का आता है, जो भी सस्ता पड़ता है वो ले लें। दोनों का गोल अलग अलग बनाना है और एक साथ स्प्रे कर देनी है, आपको रिजल्ट शानदार मिलेंगे। अगर आपकी बाली का साइज छोटा रहता है तो इससे बहुत ज़्यादा बढ़िया बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों इस समय इसमें जो दो तत्व है ना, जैसे फास्फोरस और पोटाश, जो मेन है, जो उसी टाइम चाहिए हमारे फसल को, वो बहुत ज़्यादा बढ़िया मात्रा में होती है। और साथ में एक टेबुकोनाजोल, ये क्या करेगा, अगर आपकी फसल गिरती है तो थोड़ा सा इसका जो नाड़ होता है, जो कल्ले होते हैं, उससे भी मजबूत करेगा, गिरने से भी आपकी फसल बचेगी। तो दोस्तों आप अपने दिमाग में एक बात बैठा लें, जो आपकी बाली का साइज बनना था वो अभी ही बनेगा, इसके बाद तो बाली का साइज बन जाएगा। क्योंकि दोस्तों जब हमारी फसल गोभ में आती है ना, तब तो बाली का साइज बन चुका होता है। बस वो जो दाने होते हैं ना, वो भरने बाकी होते हैं, वो बाहर आकर भरते हैं। इसलिए दोस्तों जो करना है अभी कर दें। अब दे इजाज़त, धन्यवाद दोस्तों।